कपकापाती ठंड में मंगलवार की रात जब बिहार के डिप्टी सीम के यश्वी यादो पटना की सड़कों पर जब निकल गए तो गरीब गुर्वे देखते रह गए लोगों का हाल जाना पुछा और भरोसा दिलाया मंगलवार की देरात रैन बसेरो आस्थाई आस्रब अस्थलो का ओचक निरिच्छन बिहार के मुखमंत्री के जश्वी पर शाद यादों ने किया वहाँ उपसित लोगों की अपेच्छाओं को शोयम जाना तता शंबंदित अधिकारियों को उन कमियों को यतासिग्र दूर करने का शक्त दिसान निर्देश भी दिया जिहां आप सही सुन रहे हैं और तस्वीरों में भी देख रहे हैं कि बिहार के डिप्टी सीएम के जश्वी यादों हमेशा अपने अच्छे कार्जों के लिए चर्चा में आ जाते हैं यही हुआ मंगलवार की रात जब बिहार के अलाई अधिकारियों के साथ जब मुख मंत्री तेजश्वी यादों पटना की सड़कों पर निकल गए अपने रिक्सी के बगल में सोय हुए रोट के किनारे सोय हुए रैन बसेरों में सोय हुए लोगों से मिला और उनका हाल ज हमारे गरीब भाईयों के लिए शमस्या उत्पन्नक करें इसलिए हमारी सरकार ने रैन बसेरों और निसुल अस्थाय अस्थालों का इंतजाम किये हैं बिहार के डिप्टिस्टीम निकाया बियान है नमस्कार मैं हूँ सुनिल बॉबी और आप इस समय देख रहे हैं अपना चैनल मगश्शंबाद हमेशा आपके लिए खास ख़बरों को लेकर आते रहते हैं दोस्तों आज मंगलवार की रात जब बिहार के उप्मुक मंत्री जश्वी यादव पटना की सड़कों पर गरीब बिसहारों से मिलने निकल गए उनके साथ अला अधिकारियों की जूंड देखते बन रहा था आपको बता दें मंगल बार की दिर रात रहन बसेरो और आस्थाई आस्रम अस्थलो का और्टक निरिच्छन डिप्टी सीम के दवारा किया गया वहां उपस्तित लोगों की अपच्छाओं को श्वयम जाना तता सम्मंदित अधिकारियों को उनकी कमिय को यह था सिग्र दुख दूर करने का सक्त हिदायत दिया जब लोगों से उन्होंने मिला लोगों को खुशियों का ठीकाना ना था चेहरे पर मुस्कान थी कोई तो ऐसा आया जो हमारा हाल जानने के लिए आया सडक के किनारे फूल फलाई ओबर के नीचे कडाके के ठंड में सो रहे गरिव भाईयों को नीजी कोश से कम्मल बाटे तथा उनसे वारता लापकर विभिन समस्याओं और अपे छाओं को भी जाना आपको बता दे कि त्यजश्ट भी यादो केवल उन्हें हाल ही नहीं जान बलकि इस कडाके की ठंड में उन्हें भरोसा के साथ साथ कम्मल भी दिया और आगे भी इसे जारी रखने की भी बाते कही कई बुजूर्गों ने उन्हें आसिरवाद के तोर पर हाथ भी उठाते दिखे इवाओं में काफी मुश्कान देखी गई आपको बताते चले यह आ है जहां आस्पा सोचाले नहीं वहां अलग से सोचाले की बेवस्ता की गई है अपने फेस्बुक पेज पर इन तमाम चीजों और तश्वीरों को डालते हैं उन्होंने लिखा है सभी में स्वच पेजल की उचित बेवस्ता है जरूरी शमान रखने के लिए सभी लोगों के खुद तेजश्वियादों ने अपने फेस्बुक पेज पर ही अंकित किया है अगनिक शमन उपकरणों की भी विवस्ता करने के लिए भी हमने अधिकारी गन को कहा है जो भाई अपने रिक्सा ठेलो और अथवा अन्यवाहनों के सुरच्छा को लेकर चिंता में इन आश्र मसलों की लगटार संख्या बढ़ाई जा रही है रहें बसेरों का लाव पाने की लिए परिकिरिया को एकदम स्तरल बनाने को भी कहा ताकि अधिक सथी के इनका लाब लोग उठा सके उन्होंने अंत में अपने फेस्बुक पेज पर लिखा है जंजन की वहां गटबंदन सर रात करकराती रात में करकराती ठंड में अगर सडकों पर निकल जाए तो वाही करना और रस्वाद देना तो जरूरी है तो फिर मिलते हैं वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जाहें